मेरा नाम उज्वला गुवाल के मैं महराष्ट जिला अम्रवती गावड गाउं की रहने वाली हूँ कहीं बेठी हो तो हाथ हिला सकती है मेरा नाम उज्वला गौाल के मैं महाराष्ट जिला अमरवती गावड गाउं की रहने वाली है कहीं बेठी हो तो हाथ हिला सकती है इदर बेठी है हाथ ठीक है दिख गए हो ऐसा हाथ हिला दो एक वार श्रीशिवाय नमस्तु अभ्यम बापी साथ हिलाव एक वार श्रीशिवाय नमस्तु अभ्यम आपको बहुत बहुत बधाई हमारी ओर से पर्थम मेरा नम उज्वला गवाल के मैं महाराष्ट जिलामरबती गावड गावर गाउं की रहने वाली हूं भोले की कृपा का मैं क्य अव्योर गुडियाँ क्या अपड़ सकते हैं एह लडियां जिती लगी हैं उस पर वी आप पत्र पड़ सकते हैं मेरा नम उज्वला गवाल के मैं महाराष्ट जिलामरबती गावड गाव की रहने वाली हूं भोले की किर्पा का मैं क्या गुरगान करूं गुरदेओ मेरा बेटा दो साल से आर्मी की तैयारी कर रहा था लेकिन एक या दो नंबर से रह जाता था एक बार में आकोला को कथा में साथ मई को कथा सुनने के लिए किवल एक दिन के लिए आई आप कहते हो पंडाल में जो कथा सुनता है दिल से जो बाबा से कहता है बाबा उसको देता है दो साल से मेरा बेटा परिशान था उसको कोई नोकरी आर्मी में नहीं लग रही थी मैं साथ मई को आकोला की कथा सुनने के लिए चली गई एक दिन के लिए कथा सुनी भूमी को नमन करा गुरुदेव सत्य है जहां श्यू महापुरान की कथा होती है वहां की भूमी भूमी नहीं रहती कि एलाज बन जाती है और वहां कंकर शंकर निवास करता है आप करते हो जहां जगा मिले वहां बेट कर कथा सुनो हमको तो पंडाल में जगा मिली ही नहीं हम तो बहुत दूर बेट कर कथा सुनते रहें गुर्देयो भूमी पर बेट कर कथा सुनी आपने शरी शिवाय नमस्तु भ्यम का जाब करवाया हमने बाबा से विंती करी मेरे ब मैं बाबा को दंडवत करने के लिए प्रणाम करने के लिए आई हूं कि 25 अगस्त को मेरे बेटे का आर्मी में सिलेक्षन हो गया और वो आर्मी की नोकरी में लग गया मैं बाबा को यहां दंडवत प्रणाम करने दन्यवाद देने के लिए आए यह शिवतत्व है योग भड़ी बैठी है बैन शिरी शिवाय नमस्तु तो बैठी इसी को शिव कर